हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बात करने जा रहा हूँ Delhi-NCR में एक ऐसी लोकेशन की जो देखते ही देखते इतना बड़ा रेजिडेंशियल हब बन चुकी है, क्योंकि इसकी लोकेशनल एडवांटेज, उसकी अफोर्डेबिलिटी और बहुत सारी ऐसी चीज़ें जिसने सच में इसको उस लेवल पे लाके खड़ा कर दिया है कि जिसके बारे में आज सच में हम बात कर सकते हैं। आज मैं बात करने जा रहा हूँ Greater Noida west, जो कि अपने आप में Greater Noida industrial development authority के जुरिस्डिक्शन में ही आता है। और एक टाइम था जब हम इसको Noida Extension के नाम से जानते थे, आज इसका नाम है Greater Noida west. तो इसको आज हम डिटेल में समझते हैं, मैं इसकी हर पहलू पे एक नज़र दौड़ाऊंगा। तो चलिए इसको पहले ज्योग्राफिकली देख लेते हैं कि इसका एक लोकेशनल एडवांटेज क्या है। अगर मैं बात करूं इस Greater Noida west की, तो सबसे पहली बात इसको हम जान लेते हैं। ये जो आप एरिया देख रहे हैं, this is Greater Noida West. मैं जस्ट एक ड्रॉ किया है, लगभग सेंटर पॉइंट यही है। इसकी अगर लोकेशनल एडवांटेज देखें तो ये गाजियाबाद के बिल्कुल नज़दीक है, नोएडा के साथ बिल्कुल ही ऑलमोस्ट सटा हुआ है। Greater Noida का तो ये पार्ट ही है अपने आप में, और Greater Noida के बिल्कुल एडजेसेंट है ये। अगर मैं इसकी बात करूं दिल्ली से, तो कोई बहुत ज़्यादा दूरी नहीं है यहाँ से। इवन यहाँ तक कि Delhi-NCR के बाकी जितने भी, आ, वेल डेवलप्ड townships हैं, बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से कहूँ, कॉर्पोरेट पॉइंट ऑफ व्यू से कहूँ, इंडस्ट्रियल पॉइंट ऑफ व्यू से कहूँ, तो फरीदाबाद वो भी यहाँ से कोई दूर नहीं है। और ऑफकोर्स आने वाले टाइम में एक एफ एन जी भी बनने वाला है, मैं उसके बारे में बात करूँगा अभी। तो यहाँ से भी, फरीदाबाद से भी बहुत दूर नहीं है। और इवन अगर मैं बात करूँ इसकी गुड़गांव से, तो गुड़गांव से भी बहुत ज़्यादा दूर ये नहीं है पॉइंट, लगभग 50 किलोमीटर के अंडर ही गुड़गांव से पड़ता है। तो अपने आप में ये कहूँ कि आप Delhi-NCR में अगर कहीं भी काम करते हो तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से रहने के लिए बहुत ही अपने आप में बेमिसाल एरिया हो सकता है। और इसके कुछ और एडवांटेज मैं आगे चल के बात करूंगा। अब बात करते हैं इसकी लोकेशन और इसके प्लस पॉइंट क्या है। ये जो आप देख रहे हैं ये है नेशनल एक्सप्रेसवे नंबर 3, जिसको हम मेरठ एक्सप्रेसवे भी बोलते हैं। आप ये जो देख रहे हैं इसको बोलते हैं नेशनल हाईवे नंबर 91, एन एच 91, विच या इसको ग्रैंड ट्रंक रोड भी बोलते हैं, ज-, जो कि कोलकाता जाता है, हावड़ा।
अगर इसकी बात करूं, ये जो आप देख रहे हैं ये है नोएडा Greater Noida एक्सप्रेसवे। इस पॉइंट को परी चौक बोलते हैं और यहीं से परी चौक से थोड़ा सा पहले यहाँ से निकल रहा है Yamuna expressway which leads to Agra, और जिसके ऊपर अभी हमारा upcoming international Noida international airport आने वाला है, जो कि बहुत जल्दी ऑपरेशनल होने वाला है। तो एक तरह से इसकी लोकेशन देखेंगे तो बिल्कुल एक्सप्रेसवेज और हाईवे से पूरा नेटवर्क बना हुआ है इसके चारों तरफ। बड़े-बड़े जितने भी अभी वेल डेवलप्ड townships हैं वो सब इसके सराउंडिंग में हैं। तो ये इसकी लोकेशनल एडवांटेज है। अब इसको थोड़ा और समझ लेते हैं इसके प्लस पॉइंट्स। तो मैं आज इसके हर पहलू पे बात करने जा रहा हूँ। What it is known for, इसको किसके लिए जाना जाता है, इसकी लोकेशन पहले भी बता चुका हूँ, इसके आसपास रेलवे स्टेशन क्या हैं, इसके आसपास एयरपोर्ट कौन-कौन से हैं, मेट्रो कनेक्टिविटी की बात करूँ कि किसी भी एरिया की जो पहचान बनती है उसकी कनेक्टिविटी से बनती है। इसके आसपास और जो प्रोमिनेंट प्लेसेस है वहाँ से इसकी डिस्टेंस कितनी है, यहाँ पर जॉब अपॉर्चुनिटीज़, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ कितनी है और कहाँ पर हैं। उसके अलावा यहाँ पे फैसिलिटीज़, सुविधाएँ सब किस तरह की हैं, इसका मेन पॉइंट, सेंट्रल पॉइंट कौन सा है, कहाँ से स्टार्ट होता है, इसका यूएसपी, यूनिक सेलिंग प्रोपोजिशन की खास इस एरिया की क्या बात है। इश्यूज डेफिनेटली हर एरिया के कुछ अपनी प्रॉब्लम्स होती हैं, तो इसके क्या इश्यूज हैं उसके ऊपर भी हम डिस्कस करेंगे। ऑफ कोर्स इस Greater Noida west की बात करूँ तो बहुत ही ज़्यादा प्रोजेक्ट्स हैं यहाँ पर, लेकिन मैं कुछ लिमिटेड प्रोजेक्ट्स की बात करूँगा, कुछ प्रोजेक्ट्स खास खास क्या हैं यहाँ पे। उसके अलावा इस एरिया के प्राइसेस क्या है आज की रेट में और इसका आने वाले टाइम में फ्यूचर कैसा होने वाला है, इन सब पे आज मैं बात करने जा रहा हूँ। और आप सबसे रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आप इन सब चीज़ों को पूरा बारीकी से जानते हो तो प्लीज़ मेरे साथ इस वीडियो में आखिर तक बने रहिए, और अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो मैं ऐसी और वीडियो भी लाता रहूँगा। सो प्लीज़ इसको आखिर तक ज़रूर देखिएगा। चलिए अब हम एक एक चीज़ को समझते हैं। सबसे पहली बात, what it is known for, किस लिए जाना जाता है। तो सबसे पहली बात मैं करूँगा अफोर्डेबिलिटी। अफोर्डेबिलिटी की जब मैं बात करता हूँ तो इट डजेंट मीन कि ये बहुत सस्ता एरिया है। हाँ, एक टाइम था जब Delhi-NCR में सबसे ज़्यादा कम रेट होते थे यहाँ पे। आज भी ऑफकोर्स अफोर्डेबिलिटी की बात कर रहा हूँ तो उसका मतलब ये है कि Delhi-NCR के आसपास जो भी एरियाज और आते हैं Delhi-NCR में, उन सब में आज भी सबसे ज़्यादा अफोर्डेबल है ये। ऑफकोर्स रेट्स बहुत बढ़ चुके हैं पिछले एक दो साल के अंदर खास करके। एमिनिटीज़ की बात करूँ तो यहाँ हर तरह की सुख सुविधाएं जो एक रेजिडेंशियल एरिया में चाहिए होती हैं वो सब अवेलेबल है। लोकेशन की बात करूँ तो मैं पहले इसका लोकेशनल एडवांटेज बता चुका हूँ कि हर बड़े-बड़े जितने टाउनशिप Delhi-NCR में जो वेल डेवलप हो चुके हैं इसके सराउंडिंग में है सब। It is surrounded by Noida, Ghaziabad, Greater Noida, even Delhi, Faridabad, Gurgaon भी इसके नियर विसिनिटी में आते हैं। अब बात करूं इसकी कनेक्टिविटी की तो Connectivity wise, sorry, railway stations, Ghaziabad का railway station just 15 minute drive पे है, रफली 9 टू 10 किलोमीटर्स। आनंद विहार रेलवे स्टेशन जस्ट 20 से 25 मिनट की ड्राइव पे है। हजरत निज़ामुद्दीन रेलवे स्टेशन जस्ट 22-23 किलोमीटर की दूरी पे है। उसके अलावा new Delhi railway station just 28-29 kilometre की रेंज में आता है। अगर मैं एयरपोर्ट्स की बात करूं तो इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट का टर्मिनल 1 जो है रफली 36 किलोमीटर के आसपास है और इसी का टर्मिनल 3 जो है वो रफली 42 या 43 किलोमीटर्स की रेंज में आता है। और सबसे ख़ास बात, जो इंडिया का सबसे बड़ा international airport, upcoming international airport Noida international airport, वो भी यहाँ से जस्ट 55 किलोमीटर की दूरी पे है। और सबसे ख़ास बात है, ये 55 किलोमीटर ऑलमोस्ट जस्ट बीच की जो greater noida west link road है, एक्सप्रेस वे भी कहा जा सकता है, 130 मीटर वाइड रोड है। उसके बाद यमुना एक्सप्रेस वे से कनेक्टेड, तो बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता यहाँ तक। अब मैं बात करूँ इसकी मेट्रो कनेक्टिविटी की, तो अभी ये सेक्टर 52 और सेक्टर 50, सेक्टर 50 जो 2 जो DMRC Delhi metro rail corporation के ऊपर एक स्टेशन है, उसके बिल्कुल नियरेस्ट है, जस्ट 7 से 8 किलोमीटर की रेंज में। और अगर मैं Greater Noida से बात करूं तो सेक्टर 51 जो 52 के पास ही है, NMRC Noida metro rail corporation के ऊपर आता है जो, ये दोनों वहाँ से 7-8 किलोमीटर की रेंज में है। और सबसे खास बात है, यहाँ से बड़ी ईजिली ट्रांसपोर्टेशन अवेलेबल है। इवन आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट की बात करें, प्राइवेट ट्रांसपोर्ट की बात करें, ऑटो रिक्शास की बात करें, तो सब यहाँ से ईजिली अवेलेबल मिलते हैं आपको Greater Noida west आने के लिए। और अगर मैं आने वाले टाइम में मेट्रो कनेक्टिविटी की बात करूं तो डेफिनेटली फ्यूचर प्लान इसका तैयार हो चुका हुआ है मेट्रो कनेक्टिविटी का। अभी जो एग्जिस्टिंग स्टेशन है सेक्टर 51 जो कि NMRC पे आता है, नोएडा मेट्रो रेल कॉरपोरेशन पे, उसके अलावा नए 11 स्टेशंस अनाउंस किए जा चुके हैं। तो उसमें सबसे पहला नेक्स्ट स्टेशन जो होगा सेक्टर, सेक्टर 61 जो कि नोएडा का होगा। और सबसे खास बात है कि अभी NMRC और D M, DMRC आपस में कनेक्टेड नहीं है। 51 स्टेशन पे उतर के 52 में जाके थोड़ी सी वॉकेबल डिस्टेंस है, हमें दिल्ली की तरफ जाना हो या ब्लू लाइन लेनी हो तो हमें थोड़ा सा चलना पड़ता है। लेकिन अभी सेक्टर 61 पे अगर ये एक्सटेंड हो जाता है 51 वाली एक्वा लाइन, तो 61 पे इंटरकनेक्ट होने वाले हैं ये दोनों। उसके अलावा नो-, नोएडा सेक्टर 70, सेक्टर 122, सेक्टर 123 ये नोएडा के अंदर आएंगे। उसके बाद ये मेट्रो एक्वा लाइन जो है Greater Noida west पहुंच जाएगी। सबसे पहले टच करेगी सेक्टर 4 को, यहाँ स्टेशन होगा, फिर इकोटेक 12 को, फिर सेक्टर 2, 3, सेक्टर 10 और 12, और इसका लास्ट टर्मिनल पॉइंट होगा नॉलेज पार्क 5। और अपने आप में मैं बात करूँ इसकी तो ये अपने आप में एक्सटेंडेड ही है, जो gaur chowk से लेकर नॉलेज पार्क 5 तक ही हमारा Greater Noida west एक्सटेंडेड है।
अब बात करूं प्रोमिनेंट प्लेसेस, जो खास खास जगह है, वहाँ से इसकी दूरी कितनी है, तो Connaught Place which is known as heart of Delhi, वो यहाँ से रफली 26-27 किलोमीटर की रेंज में है। गुड़गांव की बात करूँ तो पहले ही बता चुका हूँ, लेस देन 50 किलोमीटर, अराउंड 45 टू 46 किलोमीटर्स। उसके अलावा दिल्ली बॉर्डर जस्ट 11 से 12 किलोमीटर। और अगर जॉब अपॉर्चुनिटीज़ की बात करूँ यहाँ पर, तो नोएडा स्पेशल इकोनॉमिक जोन यहाँ से रफली 12 किलोमीटर है, जो कि अपने आप में बहुत बड़ा इंडस्ट्रियल एरिया डेवलप हो चुका हुआ है। इकोटेक 3 जो कि अगेन इंडस्ट्रियल एरिया है, जस्ट 10 किलोमीटर की रेंज में है। सेक्टर 62 और सेक्टर 63 जो कि अपने आप में पूरे कॉर्पोरेट हब बन चुके हैं, इंडस्ट्रियल एरियाज बन चुके हैं, वो वहाँ से जस्ट 8 से 9 किलोमीटर की रेंज में है। और इवन सेक्टर 62 का जो मेट्रो स्टेशन है, जो कि दिल्ली से हमारी मेट्रो लाइन आ रही है, वो भी यहाँ से रफली अगेन 8 से 9 किलोमीटर की रेंज में आता है। और फिल्म सिटी सेक्टर 16 में जो है वो यहाँ से रफली 14 किलोमीटर्स है। और सूरजपुर इंडस्ट्रियल एरिया जो कि Greater Noida का पार्टी है, वो यहाँ से रफली 18 किलोमीटर्स है। उसके अलावा जैसे आपको बता चुका हूँ बाकी सब एरिया वो भी बिल्कुल पास में है, तो इवन आप इन एरियाज़ में भी कहीं जॉब करते हो तो भी आप इजीली बड़े आराम से यहाँ से अप एंड डाउन कर सकते हो। और आने वाले टाइम में जैसे आपको बता चुका हूँ मेट्रो और एक्सटेंड होने वाली है, तो और भी आसान हो जाएगा। अब बात करते हैं इसके और डिटेल्स को जान लेते हैं। मेन पॉइंट कि मेन यहाँ से स्टार्ट कहाँ से होता है, तो इसको बोलते हैं मेनली चार मूर्ति चौक, जिसको हम सेंट्रल पॉइंट या इनिशियल पॉइंट कह सकते हैं। इसको हम किसान चौक या gaur chowk के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि सबसे पहले यहीं पे gaur city से इसकी शुरुआत हुई थी लगभग। और सबसे खास इसकी जो बात है, यहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट बहुत अच्छा है। इसकी जो मेन रोड है, जिसको हम बोलते हैं Noida Greater Noida link road, काफ़ी वाइड है और उसके एडजेसेंट दोनों साइड सर्विस रोड्स हैं काफ़ी। और ये एरिया पूरा रेड सिग्नल फ्री जोन है। सबसे अच्छी बात है, जहाँ भी इंटरकनेक्टिविटी होगी रोड्स की, एक दूसरे को क्रॉस करेंगे, वहाँ पे कोई रेड सिग्नल्स नहीं है, बल्कि राउंड अबाउट्स बनाए गए हैं, सर्कल बनाए गए हैं, तो उससे ट्रैफिक बहुत ईजी मूव करता है। ऑफकोर्स आज की डेट में कुछ प्रॉब्लम्स भी हो रही हैं, उसके ऊपर भी हम डिस्कस करेंगे। और जो मेन रोड है उसके जो बीच का डिवाइडर है उसको भी ग्रीन बेल्ट की तरह डेवलप किया गया है। और इवन सेक्टर के अंदर की जो रोड्स हैं वो भी काफ़ी वाइड हैं यहाँ पर। और सबसे अच्छी बात है, जैसे आपको बताया, इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी अच्छा डेवलप हुआ है। तो जैसे आप सभी जानते हैं, अक्सर बारिशों में बहुत बड़ी प्रॉब्लम आती है बड़े शहरों में, खास करके मुंबई की बात करो, गुड़गांव की बात करो, इवन दिल्ली के कुछ एरियाज़ की बात करो, वाटर लॉगिंग की प्रॉब्लम। तो इस एरिया का इंफ्रास्ट्रक्चर ऐसा डेवलप किया गया है कि वाटर लॉगिंग होने की प्रॉब्लम की संभावना बिल्कुल नहीं है। अब बात करते हैं इसके कुछ इश्यूज़। ऑफ कोर्स हर एरिया कुछ ना कुछ उसकी प्रॉब्लम्स होती हैं, तो यहाँ भी कुछ इश्यूज़ थे या हैं अभी, तो उसको हम डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहला जो इशू, एक प्रॉब्लम अक्सर कहीं बताई जाती है, देखी जाती है, ट्रैफिक जैम होता है आमतौर पे पीक आवर्स में, यानी कि इवनिंग मॉर्निंग आवर्स में थोड़ा ट्रैफिक जैम रहता है यहाँ पे।
क्योंकि अभी जैसे आपको बताया कि ये इतना ज़्यादा डेवलप, इतनी फास्ट स्पीड से डेवलप हुआ ये एरिया कि इतने लोग, इतनी पॉपुलेशन एक साथ आ चुकी है इस एरिया में, तो उतना अभी मेट्रो कनेक्टिविटी जब तक नहीं होती है थोड़ा सा प्रॉब्लम रहेगी उसके लिए। और उसका सोल्यूशन भी ऑफकोर्स यही है कि एक तो मेट्रो कनेक्टिविटी फ्यूचर में होने वाली है, दूसरा कुछ अंडरपास इस एरिया में प्रपोज किए गए हैं, उससे डेफिनेटली इस प्रॉब्लम से काफ़ी राहत मिल सकती है। और एक इशू अक्सर मैं जब भी कभी Noida, greater Noida, greater Noida west की बात करता हूँ, लोग मेरे से अक्सर कई बार पूछते हैं, तो मैं खुद Greater Noida में रहता हूँ, I am also a corporate trainer, तो मैं कंपनीज में जब ट्रेनिंग्स प्रोवाइड करता हूँ तो लोग अक्सर मेरे से पूछते हैं मैं रहता कहाँ हूँ, तो जब मैं बात करता हूँ Greater Noida की तो कई बार लोग पूछते हैं कि क्या वहाँ पर सब सेफ़ है, क्योंकि लोगों के माइंड में आज भी कुछ इस एरिया को लेकर सेफ्टी कंसर्न्स हैं। तो मैं डेफिनेटली कहना चाहूँगा कि हाँ, कुछ सात आठ साल पहले यहाँ कुछ बड़ा आइसोलेटेड सा स्पेस था, खुला खुला या सुनसान इलाका था, तो कुछ ऐसे इश्यूज थे, हमें भी लगता था कुछ ना कुछ, बट आज की डेट में अगर मैं कहूँ तो इतना वेल डेवलप्ड एरिया हो चुका है कि कोई किसी तरह का कोई कंसर्न नहीं है। और ख़ास करके ये आप सभी इस बात से सहमत होंगे कि जब से योगी जी की सरकार आई है पूरे यूपी में, मैं पर्टिकुलर इस एरिया की बात नहीं करूंगा, मैं पूरे यूपी की बात करूंगा कि लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन काफ़ी बेहतर हो चुकी है। उसके बाद एक इशू और इसका अक्सर लोग जो कहीं ना कहीं अपने माइंड में लेकर चलते हैं वो क्या है, किसान डिस्प्यूट। लोगों को लगता है कि यहाँ पे किसानों का कुछ ना कुछ एक डिस्प्यूट था, और डेफिनेटली था। वो बात कर रहा हूँ 2010 की, और 2010 में ऑफ कोर्स ये एरिया तब noida extension के नाम से जाना जाता था, एक बहुत बड़ा इशू हो चुका था क्योंकि जो लैंड एक्वायर किया गया था किसानों से, उनको प्रॉपर कंपेंसेशन ना मिलने की वजह से पूरा का पूरा एरिया एकदम रोक दिया गया था, पूरी डेवलपमेंट रुक गई थी, पूरी कंस्ट्रक्शन रुक गई थी। लेकिन सिंस 2015 इस एरिया ने कभी पीछे मुड़ के नहीं देखा है। मैं पिछले केवल 9-10 साल की बात करूं तो इससे फास्ट पेस पे मैंने किसी एरिया को डेवलप होते नहीं देखा है। आज बिल्कुल सब कुछ इतना बेहतर हो चुका है वहाँ पे। आप बात करते हैं कुछ मेजर प्रोजेक्ट्स यहाँ के। ऑफ कोर्स मैं सभी प्रोजेक्ट्स की बात नहीं करने वाला हूँ क्योंकि यहाँ मोर देन 75 डेवलपर्स इस एरिया में एक्टिव हैं। मैं कुछ प्रोजेक्ट्स की बात करने जा रहा हूँ। गौर सौंदर्यम जो कि टेक जोन 4 सेक्टर है इस एरिया का, gaur chowk के पास ही, रेडी टू मूव प्रोजेक्ट है ये अपने आप में। C R C Joyce under construction project है जिसका कंप्लीशन 2027 में है, ये भी टेक जोन 4 के अंदर आता है। उसके अलावा फ्यूजन के दो प्रोजेक्ट हैं, ब्रूक और रेवले, दोनों साथ साथ हैं। इनका कंप्लीशन टाइम एक्चुअल रेरा के अकॉर्डिंग जून 2029 की बात करते हैं, लेकिन अगर मैं बिल्डर्स की बात करूं, मैं वहाँ की एग्जैक्ट स्टेटस की बात करूं तो वेरी मच पॉसिबल कि ये 2026 तक डिलीवर कर दिया जाएगा। सेक्टर 12 में आता है ये। उसके अलावा eldeco का ला विडा बेला, ये भी अंडर कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट है, 2029 का इसका कंप्लीशन डेट है, सेक्टर 12 में ही है ये भी प्रोजेक्ट। उसके अलावा एस डिनो रेडी टू मूव प्रोजेक्ट है सेक्टर 1 का, बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है अपने आप में।
और अगर मैं पंचशील ग्रीन्स की बात करूँ सेक्टर 16 में बी में, ये भी रेडी टू मूव प्रोजेक्ट है। इसमें आ, कुछ नए टावर्स भी अभी आ रहे हैं। उसके अलावा महागुन मंत्रा सेक्टर 10 में रेडी टू मूव प्रोजेक्ट है ये भी। सिविटेक स्ट्रिंग्स अंडर कंस्ट्रक्शन जुलाई 2027 इसकी कंप्लीशन डेट है, सेक्टर 12 में ये भी। मैं कुछ प्रोजेक्ट्स की बात कर रहा हूँ। Elite X project under construction जो कि अभी अभी जस्ट स्टार्ट हुआ है, 2028 इसका पोजेशन टाइम है, सेक्टर 10 में ये भी। उसके अलावा कुछ और प्रोजेक्ट्स, महागुन मजारिया 2.0 सेक्टर 12 में अंडर कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट ये भी। Nirala Aspire ready to move project है सेक्टर 16 में। Renox Thrive under construction project sector 10 में, काफ़ी रीजनेबल प्राइस है इसका। आयरिश प्लेटिनम, सबसे खास बात इस एरिया की मैं अगर मैं बात करूं तो इतना property यहाँ पे डिमांड में है। और मैं इस आयरिश प्लेटिनम की बात करूं तो जस्ट जैसे ये लॉन्च हुआ था, इवन मैं ये कहूँगा लॉन्च होने से पहले भी यहाँ पर एक साइज़ है 1390 स्क्वायर, 1390 स्क्वायर फुट का। लॉन्च होने से पहले ही 1390 की सारी की सारी इन्वेंट्रीज बुक हो चुकी थी। ये अंडर कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट है सेक्टर 10 में ही, जिसको जनवरी 2029 इसका कंप्लीशन टाइम है। स्पोर्ट्स home सेक्टर 1 में रेडी टू मूव प्रोजेक्ट है ये भी। स्प्रिंग एलमस सेक्टर 12 का अंडर कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट 2029 इसका एस्टिमेटेड टाइम है। Arihant 1 sector 1 under construction सितंबर 2027। एक्सप्रेस एक्स्ट्रा सेक्टर 1 में अंडर कंस्ट्रक्शन मार्च 2026 इसकी कंप्लीशन डेट है। और इसके अलावा कुछ townships, gaur city 1 और gaur city 2, gaur city 1 sector 4 में है, gaur city 2 just sector 4 के बैक साइड में है, सेक्टर 16 सी उसका एक पार्ट है। मैं जस्ट कुछ प्रोजेक्ट्स की बात की है, इसके अलावा और बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं। अब मैं बात करता हूँ कि इस एरिया की कुछ फैसिलिटीज़, और बेसिकली हर इंसान जहाँ भी रहता है वो सबसे पहले चाहता है कि हमारे बच्चों की एजुकेशन का क्या होगा वहाँ पे। तो अगर स्कूल्स की बात करूँ, N number of schools are there. Lotus Valley, G D Goenka, Delhi World Public School, S K S World School, Wisdom Tree, B L S World School, Ryan International, Saint Xavier's, Pacific World School, ये मैं कुछ बता रहा हूँ, इसके अलावा और भी बहुत सारे स्कूल हैं। उसके अलावा मैं बात करूँ कॉलेजेस एंड यूनिवर्सिटीज़ की, GIMS, Jagannath Institute of Management and Sciences, Sarvottam Institute of Technology and Management, उसके अलावा नॉलेज पार्क 5 जो कि इसका एंड पॉइंट है। उसके अलावा Knowledge Park 1, Knowledge Park 2, Knowledge Park 3 जो कि Greater Noida में आते हैं, जहां पर हर तरह के यूनिवर्सिटी, कॉलेजेस, इंस्टीट्यूट्स सब डेवलप हो चुके हैं। वो शारदा यूनिवर्सिटी की बात करो, गलगोटियास की बात करो, जी एल बजाज की बात करो, आई I am T की बात करो, वो सारी यहाँ से Greater Noida west से रफली 20 से 25 मिनट की रेंज में सब आते हैं। और आज आप सब जानते होंगे Delhi-NCR में सबसे ज़्यादा स्टूडेंट कहीं पढ़ने आ रहे हैं तो इस एरिया में आ रहे हैं। उसके बाद हॉस्पिटल्स की बात करूं तो काफ़ी हॉस्पिटल्स यहाँ पे ऑपरेशनल हो चुके हुए हैं। Yatharth super speciality hospital, Sarvodaya hospital, Life hospital, New Med super speciality hospital, इसके अलावा बहुत सारे और हेल्थ क्लीन सेंटर्स और क्लिनिक्स प्रोजेक्ट्स के अंदर भी और सेक्टर्स के अंदर और बहुत सारे मिल जाएंगे इसके अलावा आपको। उसके बाद मैं बात करूँ मॉल्स एंड शॉपिंग सेंटर्स की, तो बहुत सारे मॉल्स ऑपरेशनल हो चुके हुए हैं। Gaur city mall, Gaur city centre, Gaur city plaza जो कि gaur city के अंदर आता है, Galaxy blue sphere plaza, boulevard walk, Trehan Iris Broadway, Saya south x जो कि अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है। लगभग मैं ये कहूँ कि चार मूर्ति चौक या gaur chowk जिसको बोलते हैं, वहाँ से एक मूर्ति चौक की तरफ आप जाते हैं तो एक साथ आपको 8 से 10 मॉल्स मिल जाएंगे। उसके अलावा हर प्रोजेक्ट के अंदर, हर सेक्ट, सेक्टर के अंदर काफ़ी सारे शॉपिंग सेंटर्स आपको मिल जाएंगे। अब मैं बात करूं इस एरिया के प्राइसेस की, तो यहाँ पर अगर प्राइसेस मैं कहूँ तो 7000 से लेकर 12,000 पर स्क्वायर फीट की रेंज में है। ऑफकोर्स 7000 की रेंज में बहुत लिमिटेड प्रोजेक्ट्स हैं और वो भी सही मायने में उनका प्राइस 7000 पर स्क्वायर फीट नहीं है। एक्चुअल रेट उनका 7500 या 8000 पर स्क्वायर फीट है, लेकिन वो कुछ कुछ डिस्काउंट्स ऑफर किए हुए हैं, किसी पे 500 है, किसी पे 1000 है, तो नेट प्राइस रफली 7000 पर स्क्वायर फीट आता है। अब मैं बात करूँ इसके फ्यूचर की, तो इस एरिया में बहुत इमेंस पोटेंशियल है। जैसे कि मैं पहले कह चुका हूँ कि पिछले 8-10 साल में इस एरिया को इतना फास्ट डेवलप होते हुए मैंने देखा है और ऐसे ही इसी स्पीड से अभी और बढ़ने वाला है, क्योंकि अभी भी रेट्स काफ़ी अफोर्डेबल लिमिट में आ रहे हैं इसके। अब मैं अप्रिसिएशन की बात करूं तो पहले ही बता चुका हूं कि प्राइस आज की डेट में ये हो चुके हैं, लेकिन मैं आज क्लियरली बता सकता हूं कि 2023 जस्ट आज से एक डेढ़ साल पहले मैं इस एरिया में 4500, 4600, 4900, अंडर 5000 की रेट में इतने अपार्टमेंट्स लोगों के बुक करवा चुका हूं। आज उन्हीं प्रोजेक्ट्स का रेट अगर मैं कहूं तो 9000, 10000 पर स्क्वायर फुट हो चुका है, यानी कि एक साल डेढ़ साल के अंदर वो प्राइसेस ऑलमोस्ट डबल हो चुके हैं उन सभी प्रोजेक्ट्स के। और इसी अगर स्पीड से चलता रहा तो मालूम नहीं ये प्रोजेक्ट, ये प्राइसेस कहाँ तक जाएंगे। ऑफकोर्स अभी इतनी स्पीड से नहीं बढ़ेंगे, बट डेफिनेटली और अभी बहुत ग्रोथ, ग्रोथ के चांस हैं। अगर इस एरिया की रेंटल वैल्यू की बात करूँ तो सबसे खास बात क्या है कि इस एरिया में सबसे ज़्यादा वर्किंग क्लास वाले लोग रहते हैं, क्योंकि वो आसपास के सब एरियाज़ में काम करते हैं। जहां वर्किंग क्लास जाती है वहां की रेजिडेंशियल property की डिमांड बहुत बढ़ती है, उसकी वजह से रेंटल इनकम भी बहुत बढ़ती है। तो अगर आप एंड यूज़र हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा एरिया है, और अगर आप एक investor हैं तो आपको बहुत अच्छी रेंटल यील्ड मिल सकती है इस एरिया में, रिटर्न मिल सकती है एप्रिसिएशन की फॉर्म में, रेंटल इनकम की फॉर्म में। तो दोस्तों ये था आज Greater Noida West के बारे में। इसके अलावा और कोई जानकारी चाहते हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट में लिखिएगा, मैं ज़रूर और आपसे शेयर करना चाहूँगा। फिर से मैं कहूँगा कि ऐसी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करने में, आप तक पहुँचाने में मेरी टीम की बहुत मेहनत लगती है। इफ़ पॉसिबल प्लीज़ इस वीडियो को लाइक शेयर भी करिए और चैनल को सब्सक्राइब भी करिए, ताकि मेरी टीम का एक हौसला बना रहे, आपको और ऐसी जानकारी लाते लाकर देते रहें। और अगर आप इस एरिया में किसी भी तरह का कोई अपार्टमेंट देख रहे हो, सेल करना चाहते हो, कुछ परचेज़ करना चाहते हो, investment करना चाहते हो, तो प्लीज़ आप हमें कांटेक्ट कर सकते हो। मैं अभी आपसे नंबर शेयर कर दूंगा। ये नीचे लिखे नंबर्स पे आप पूरी जानकारी और ले सकते हैं, आप सेल परचेज़ के लिए कांटेक्ट कर सकते हैं। और वंस अगेन आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। मेरी बेस्ट विशेज़ आप सबको। प्लीज़ लाइक और शेयर करिएगा, चैनल सब्सक्राइब करिएगा। Thank you, all the best.